नमस्कार, स्वागत है आप सबका। अक्सर यह सुनने को मिलता है कि राजनीति अब उस स्तर की नहीं रही, राजनीति का स्तर गिर गया या राजनीति में वो लोग नहीं रहे जो पहले हुआ करते थे। राजनीति में अब लोग सेवा भाव से नहीं जाते हैं। जब से बड़ा हुआ हूँ या समझदार हुआ हूँ या या कहें कि राजनीति को फॉलो कर रहा हूँ, तब से ऐसी तमाम चीज़ें सुनने को मिलती हैं। क्या कोई मानक है कि राजनीति का स्तर गिरा है या उठा है? या इसको मापा जा सकता है या सिर्फ महसूस किया जा सकता है? राजनीति समय समय पर बदलती है या समय समय पर उस पर परिवर्तन आना आवश्यक भी होता है। परंतु अगर यह आरोप लोग लगा रहे हैं कि राजनीति का स्तर गिरा है या राजनीति में उस स्तर के लोग नहीं हैं जिस स्तर के हुआ करते थे, इस पर बहुत सारे रिपोर्ट भी आती हैं, बहुत सारी कमेटी बनती है, बहुत सारे सुधार के बाद भी होते हैं, चुनाव आयोग भी करता है या कुछ एनजीओ भी अपनी रिपोर्ट देते हैं कि जो लोकसभा में या राज्यसभा में या राज्यों के विधानसभा में जो लोग चुन के जा रहे हैं उसमें अपराधी किस्म के लोग ज़्यादा जा रहे हैं या पैसे वाले की संख्या बढ़ रही है। तो राजनीति का पैसे से, अपराध से क्या कोई सीधा वास्ता हुआ है जो पहले नहीं होता था या पहले भी होता था, पहले इस प्रकार की रिपोर्ट नहीं छपते थे? तो जाहिर सी बात यह है कि राजनीति कभी भी खाली नहीं हो सकती। पहले लोगों को लगा कि राजनीति के माध्यम से वह देश की स्थिति बदल सकते हैं, तो जो लोग उस मानसिकता के या उतने उच्च विचार के थे, उन्होंने अपना व्यवसाय या अपना काम छोड़कर राजनीति में एक त्याग भावना से जुड़े और उन्होंने अपना काम पूरा किया। परंतु जैसे समय बीतता गया, लोगों ने राजनीति को एक निगेटिव इमेज देने की कोशिश की या उसको मिलती गई। योग्य लोग, काबिल लोग इससे दूरी बनाते गए। अब चूँकि राजनीति होता है अर्थव्यवस्था का गार्जियन, तो इसमें पैसे का भी अच्छा खासा खेल था। तो अपराधी, गुंडे, ठेकेदार, इन सबों को इसमें एक अच्छा मौका दिखा।
और लोगों ने इसमें अपने एक अच्छा करियर को भी देखा। तो जब अच्छे लोगों ने दूरी बनाई, तब गलत लोगों ने इस पर कब्जा किया। तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है, अच्छे लोग या बुरे लोग? यह एक चर्चा का विषय है। लेकिन अगर एक अच्छी राजनीति की आप उम्मीद रखते हैं, अच्छी राजनीति करना चाहते हैं या देश में अच्छी राजनीति को होते हुए देखना चाहते हैं, तो सबसे पहला काम यह होगा कि आप राजनीतिक रूप से समझदार हों, राजनीति को समझें।
और इस बात का हमें एहसास होना चाहिए कि लोकतंत्र में सबसे पावरफुल और सबसे योग्य होता है आम आदमी। संविधान में भी लिखा है we the people of India. ये प्रियम्बल की पहली लाइन यह बताती है कि हम लोग एक आम आदमी ही जो है वही सब कुछ है, असली पावर उसी के पास है। वह अपने पावर को सिर्फ पाँच साल में एक बार वोट देने के लिए ना पहचाने, बल्कि समय समय पर सरकार को एहसास दिलाती रहे कि हम जिंदा हैं, हम जानते हैं कि हमारी पावर क्या है। और सबसे बड़ी बात, राजनीति में पार्टिसिपेशन, सिर्फ वोट देना ही पार्टिसिपेशन नहीं होना चाहिए, आपको अन्य माध्यम से भी अपनी उपस्थिति दर्ज करानी होगी। अगर देश की स्थिति बदलनी है अपने अनुरूप, जिस हिसाब से आप चाहते हैं कि चीज़ें ऐसी नहीं ऐसी होनी चाहिए, उसमें शामिल होइए, उसमें टॉप पर जाइए और उसको बदलिए। तभी आपकी दलील में कुछ दम दिखेगा, तभी आपकी बात कहीं सुनी जाएगी, तभी कुछ इस देश में हो सकता है। अन्यथा एक मूक दर्शक के रूप में हम आप बैठे रहेंगे और चीज़ें होती रहेंगी। धन्यवाद।